हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल साहिल मार्क में। तो गाइज आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं date of birth limit cross अगर आपको कराना है तो आप लोग कैसे करा सकते हो। इस वीडियो में आप लोग को पूरा डिटेल से बताने वाला हूं गाइज, ठीक है। देखो गाइज, डेट ऑफ बर्थ जो लिमिट क्रॉस था, ईमेल से अपडेट हो रहा था, वो जो है गाइज अभी बंद हो चुका है। अगर आप मेल करते हैं या आपको कोई भी रिप्लाई मिलता है तो उससे जो है आपका अपडेट नहीं होगा। आप लोग झूठ मूठ में जो है अपना टाइम बर्बाद कर रहे हो। तो अगर आपका डेट ऑफ बर्थ अपडेट कराना है या नेम अपडेट कराना है या जेंडर अपडेट कराना है तो आप लोगों को जो है मैं जैसे जैसे प्रोसेस बता रहा हूँ और आप हमसे भी अपडेट करा सकते हो गाइस, ठीक है। और हम लोगों का जो डाटा है सैटरडे और संडे को लगता है, तो जिसको भी डेट ऑफ बर्थ अपडेट कराना है मात्र 7 दिनों के अंदर में गाइस, तो आप लोग ये वीडियो देख लो, क्या क्या डॉक्यूमेंट भेजना है, name, date of birth, gender, सारा आ, सभी का प्रोसेस इस वीडियो में बता देने वाला हूँ। अगर आप लोगों को कराना होगा तो आप लोग WhatsApp पे मेरे लिंक डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, उसी पे आप लोग जो है डॉक्यूमेंट अपना डॉक्यूमेंट अपना भेज देना है, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा गाइस, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो गाइस, जो लिमिट क्रॉस ईमेल से अपडेट हो रहा था, date of birth limit cross, name limit cross, gender limit cross, ये जो है ईमेल से अपडेट हो रहा था, लेकिन अभी जो है बंद हो चुका है, ठीक है। तो अभी मतलब जो है आप ईमेल से अपडेट नहीं करा सकते हैं। अगर आप मेल भी कर देते हैं तो आपका 90 दिन के अंदर में भी नहीं अपडेट हो रहा था। नहीं तो पहले जो मेल करने के बाद से जो है 90 दिनों के अंदर में डेट ऑफ बर्थ जो है, नेम या जेंडर जो है अपडेट हो जाता था, लेकिन अभी अपडेट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो अगर आप हमसे अपडेट कराना चाहते हैं तो अपडेट करा सकते हैं गाइस। अगर आपको आ, कोई प्रूफ चाहिए तो आप मुझे WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे मैं आप लोग को प्रूफ अपडेट का दे सकता हूँ गाइस, ठीक है। तो डेट ऑफ बर्थ अपडेट कराने के लिए सबसे पहले जो है आपका बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। Birth certificate, self declaration form और जो है इनरोलमेंट स्लिप, ठीक है, ये होना चाहिए। तीन महीना जो है, तीन महीना पुराना स्लिप जो है आपका अगर होगा तो भी आप लोगों का अपडेट हो जाएगा गाइस, ठीक है। और आपको जो है Aadhaar card, self declaration form, birth certificate, enrolment slip को एक अच्छी तरह से एचडी में जो है मतलब क्लियर, एकदम क्लियर होना चाहिए, उसको एक पीडीएफ में अटैच करके आप लोगों को WhatsApp करना है और आप लोगों को जो है अपना डॉक्यूमेंट भेजना है मेरे WhatsApp पे, ठीक है। और देखो भाई, मैं आप लोगों का 101% आप लोगों का पूरा गारंटी देता हूं कि डेट ऑफ बर्थ आप लोगों का एक हफ्ते में जो है UPDATE हो जाएगा, ठीक है। अगर आप लोग विश्वास करते हो तो आपका 100% UPDATE होगा गाइस, ठीक है। लेकिन पहले पेमेंट देना पड़ेगा, ठीक है। पहले जो लोग पेमेंट दे दिए हैं उनका UPDATE हो चुका है, ठीक है, और उनका प्रोसेस भी लग चुका है। मैं नेक्स्ट वीडियो इसी पे लेके आने वाला हूँ, ठीक है, कि, अ, LIMIT CROSS में 7 दिनों के अंदर में जो है गाइस UPDATE करके आप लोग को दिखाऊंगा। जिनका LIMIT CROSS था उनका डाटा हमने लगवाया है और मैं आप लोग को उस वीडियो में पूरा तरह से बता दूंगा कि इनका डाटा लगा था, कितने दिन में हो गया, ठीक है। तो आप लोग को भी ऐसे, अ, भेजना है, ठीक है। और नेम के लिए जो है अगर आपके पास पैन कार्ड है, वोटर आईडी कार्ड है या पासपोर्ट है, ठीक है, तो उससे आप एक इनरोलमेंट कराना नॉर्मल, और जो है आपको क्या करना है, नॉर्मल इनरोलमेंट कराना है। उसके बाद से जो है, अ, डॉक्यूमेंट, आधार कार्ड और इनरोलमेंट स्लिप को एक पीडीएफ में भेज देना है, ठीक है। और GENDER के लिए जो है, अ, आपको जो भी बर्थ सर्टिफिकेट या मार्कशीट, अ, डॉक्यूमेंट लगाएंगे उसमें जैसे कि है आपको उसमें ना आपको GENDER मार्कशीट या बर्थ सर्टिफिकेट उसमें एक इनरोलमेंट कराना है। उसके बाद से जो है उनको पीडीएफ बना के आधार, इनरोलमेंट स्लिप और मार्कशीट या बर्थ सर्टिफिकेट को पीडीएफ बना के आप लोग को भेज देना है, ठीक है। और डाटा जो है सैटरडे और संडे को लगेगा, जिसको UPDATE कराना हो भाई वो हमको डाटा लगवा सकता है, ठीक है, लेकिन पहले पेमेंट देना पड़ेगा भाई। विश्वास के ऊपर डाटा लग रहा है तो जिसको विश्वास है वही लोग जो है, अ, मुझे, अ, WhatsApp करे, या जिसको नहीं कराना है वो लोग बिल्कुल ना करे भाई, क्योंकि अभी ईमेल वाला बंद हो चुका है। जब मेल वाला UPDATE आता है तो उस पर मैं वीडियो आप लोग को लेके आ जाऊंगा गाइस, ठीक है। तो 7 दिन में आप लोग को फुल गारंटी दूंगा और मैं आप लोग को लाइव UPDATE का जो है मैं उस पर वीडियो लेके आने वाला हूं, तो वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। तो जल्दी से भेजो अगर जिनका भी, अ, DOB Limit Cross UPDATE कराना है। लेकिन एक है कि बिहार और वेस्ट ऑफ बंगाल का जो है अभी डाटा नहीं लग रहा है, और बाकी जो स्टेट का है डाटा लग जाएगा, आप लोग डॉक्यूमेंट भेजो, ठीक है।